नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatta डॉट कॉम। नजर डालते हैं आज की मुख्य खबर पर। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भले ही Bihar में शराब पर प्रतिबंध लगा दिया हो, लेकिन उन्हीं की पार्टी के एक पूर्व विधायक ने खुलेआम शराब पीकर इस कानून का मजाक उड़ाया। इस पूर्व विधायक को Bihar में शराबबंदी होने के बावजूद शराब पीने के इल्जाम में बुधवार देर शाम गिरफ्तार कर लिया गया। इस विधायक का नाम लल्लन राम है और वे Bihar के कुटुंबा क्षेत्र से विधायक रह चुका है। दरअसल कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें लल्लन राम को बियर पीते हुए दिखाया गया। इस वीडियो में लल्लन न केवल हाथ में बोतल लेकर बियर पी रहा था, बल्कि Nitish Kumar के इस फैसले को भी फिजूल बता रहा था। वीडियो वायरल होने के बाद लल्लन ने इसे अपने खिलाफ एक साजिश बताया। वहीं विपक्ष ने भी Nitish Kumar पर हमला बोलते हुए इसे उनकी एक बड़ी नाकामी बताया। बुधवार में अखबारों में छपी खबरों पर संज्ञान लेते हुए उत्पाद आयुक्त आदित्य कुमार दास ने पूर्व विधायक के खिलाफ एफआईआर दर्ज की और उन्हें गिरफ्तार करने का आदेश दे दिया। बुधवार देर शाम को इस विधायक को Bihar झारखंड सीमा के पास एक ठिकाने से गिरफ्तार कर लिया गया। देश और दुनिया की और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए Jansatta डॉट कॉम।